Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको Photophobia के बारे में जानकारी दूंगा और साथ ही साथ आप Photophobia से कैसे निजात पा सकते हैं, Photophobia कैसे ठीक हो सकता है, कौन-कौन सी homeopathic medicine आपको यूज़ करनी चाहिए Photophobia में, आज ये सब कुछ आपको बताऊंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है, प्लीज़ subscribe करें, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related तो वीडियोस लाती हूँ। लेकिन साथ ही साथ आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी है kirtivikramsinghparihar@gmail.com। वहाँ पर जाके आप ईमेल कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपको आंसर देने की। और हाँ, अगर आप मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं तो एक स्क्रीनशॉट ज़रूर भेजिएगा मेरे किसी भी वीडियो का, जिससे पता चल सके कि आप मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं और आपके लिए कंसल्टेंसी फ्री है। मैसेज आएगा लेकिन पे करने की आपको आवश्यकता नहीं है। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों, बचपन में या अभी बड़े में या कभी ना कभी आपने एक एक्सपेरिमेंट ज़रूर किया होगा आँख के साथ। मुझे पूरा यकीन है कि जब आप टॉर्च या कैमरे की लाइट, कोई भी लाइट आप आँख के पास लाते हैं तो आपकी जो प्यूपिल है, जो बीच का गोला है, वो सिकुड़ जाता है और जब लाइट आप दूर ले जाते हैं तो वो फैल जाता है। दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है कि जब आप बहुत ज़्यादा रोशनी अपनी आँख के पास लाते हैं तो आपका शरीर जो है वो चाहता है कि आपकी आँख के अंदर रेटिना तक इतनी लाइट ना जाए जिससे आपको इरिटेशन हो और आपको दिखना बंद हो जाए कुछ समय के लिए। तो वो क्या करता है, प्यूपिल को जहाँ से लाइट आ रही है वो उसे सिकोड़ देता है और लाइट कम आती है, लेकिन आपको प्रॉपर दिखता है। ऐसे ही जब आप लाइट दूर ले जाते हैं तो लाइट को देखने के लिए प्यूपिल जो है वो फैल जाती है और आंखों में लाइट प्रॉपर आती है और ये चलता रहता है। दोस्तों, Photophobia एक सिम्टम है, एक लक्षण है जो अलग-अलग बीमारियों के कारण, अलग-अलग कंडीशंस के कारण होता है। इस लक्षण में जब भी आप तेज़ रोशनी के सामने जाते हैं या अंधेरे से तेज़ रोशनी के सामने जाते हैं, जब भी आप बाहर निकलते हैं घर से, तो आपकी आँख में इरिटेशन होता है और आपको हल्का सा या तो आँख से आंसू निकलता है या इरिटेशन होता है और आपको वो लाइट जो है वो बिल्कुल पसंद नहीं होती। तुरंत आप चाहते हैं या तो चश्मा लगा लें या तो अगर इंडोर है तो वो लाइट बंद हो जाए। तो बहुत ज़्यादा आँखों में अगर इरिटेशन होता है लाइट के अगेंस्ट तो इसे हम Photophobia बोलते हैं। हालांकि Photophobia जो है वो इंडोर लाइट में भी हो सकता है और आउटडोर लाइट में भी हो सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ सूर्य की रोशनी से ही आपको Photophobia हो। ज़रूर आपके घर में अगर बहुत ज़्यादा ट्यूबलाइट चली हुई है और उसके कारण भी आपको Photophobia की प्रॉब्लम हो सकती है। और मोस्टली अगर आप इस Photophobia शब्द को देखें तो इसमें फोबिया शब्द पीछे है, मतलब आपको लाइट से डर लगता है, बहुत ज़्यादा रोशनी से डर लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको डर नहीं लगता, ये फोबिया नहीं है, इसमें सिर्फ जुड़ा हुआ है, ये इरिटेशन है, आँखों का इरिटेशन है और ये आ, कोई मेंटल सिम्टम नहीं है, मानसिक सिम्टम नहीं है, ये आँखों की प्रॉब्लम है। दोस्तों Photophobia का कॉज एक तो आपकी आँख के कारण हो सकता है, कॉर्निया में किसी तरह का डैमेज हो, रेटिना में कोई प्रॉब्लम हो या प्यूपिल में कोई समस्या हो तो उसके कारण आपको Photophobia हो सकता है। दूसरा, आपके ब्रेन या नर्वस सिस्टम में कोई ऐसी समस्या है जिसके कारण आपको Photophobia महसूस हो सकता है। तीसरा कि सिंपली आप हमेशा डार्क में रहना पसंद करते हैं, ज़्यादा धूप में जाना पसंद नहीं करते और उसके कारण भी आपको Photophobia की प्रॉब्लम कुछ समय के लिए हो सकती है। या आप ज़्यादा कंप्यूटर चलाते हैं, लैपटॉप चलाते हैं, ऑप्टिक नर्व फोटो रिसेप्टर्स के ओवर सेंसिटिविटी होने के कारण, आपकी आंखों का ओवर सेंसिटिविटी होने के कारण भी Photophobia की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये कुछ कारण हैं, कॉजेज़ हैं Photophobia के, और Photophobia बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। आज मैं आपको इसकी बहुत ही इफ़ेक्टिव homeopathic medicine बताऊंगा, बहुत ही सिंपल और ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो homeopathic medicine बताऊंगा जिससे आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो चलिए homeopathic medicine के बारे में जानते हैं। जो सबसे पहली और जो सबसे इफ़ेक्टिव homeopathic medicine है Photophobia के लिए वो है Euphrasia officinalis. दोस्तों Euphrasia officinalis Photophobia के लिए सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव homeopathic medicine है। इसे अगर आपको Photophobia की प्रॉब्लम है तो ज़रूर आपको एक बार यूज़ करना चाहिए, कम से कम एक दो महीने तक तो ज़रूर यूज़ करना चाहिए। 90% केसेस में आपका Photophobia इसी एक मेडिसिन से ठीक हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा मेडिसिन आपको पढ़ने की या ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। Euphrasia officinalis ये मेडिसिन Photophobia के लिए बेस्ट मेडिसिन है और लगभग 90% केसेस में, मतलब लगभग अगर नॉर्मल Photophobia आपको कोई बहुत बड़ी आई Disease या नर्वस Disease नहीं है तो Photophobia आपकी प्रॉब्लम ठीक ही हो जाएगी। तो Euphrasia दोस्तों, अगर आपके आँख से बहुत ज़्यादा आंसू निकलता है, जैसे ही आप धूप में जाते हैं या एकदम से लाइट में आते हैं, आँख बहुत ज़्यादा इरिटेट होती है, आँखों में जलन चुभन होती है और आँखों में एक निडलिंग सेंसेशन, एक ऐसा लगता है जैसे चुभ रहा हो, ऐसा एक सेंसेशन अगर आंखों में महसूस होता है और लाइट आपको बिल्कुल पसंद नहीं है तो Euphrasia officinalis सबसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसे ब्राइट आई भी बोलते हैं। आंखें हमेशा जो है वो ब्राइट रहती हैं, हमेशा उसमें आंसू भरा रहता है, इरिटेशन रहता है, आंखों की एलर्जी के कारण भी Photophobia होता है और ये आंखों की एलर्जी को भी ठीक करती है। तो Euphrasia officinalis आपको ज़रूर यूज़ करना है। थर्टी सी एच पोटेंसी में आप यूज़ करें। पिक्चर आपको दिख रही है Euphrasia officinalis थर्टी। आपको पीना है, मैं फिर से दोहराता हूँ, कई बार लोग इसे समझते नहीं है। पीना है, डाइल्यूशन को आंखों में नहीं डालना है, बिल्कुल नहीं डालना है, सिर्फ पीना है। Euphrasia officinalis आप थर्टी सी एच पोटेंसी में दो बूंद सुबह पिएं, दो बूंद दोपहर में पिएं और दो बूंद रात में पिएं। ये एडल्ट के डोजेज़ हैं, बड़े हैं आप तो दो बूंद पिएं, अगर बच्चे हैं तो दो बूंद सिर्फ एक बार देंगे या एक बूंद सिर्फ दिन में एक बार देंगे तो बहुत फ़ायदा करेगा। इस मेडिसिन को कम से कम आप दस से पंद्रह दिन तक लीजिए, आराम लगे तो आप ये मेडिसिन जब तक लीजिए जब तक आपकी समस्या ठीक ना हो जाए। इसमें एक महीने भी लग सकता है, ये पंद्रह दिन में भी ठीक हो सकता है, दो महीने भी लग सकता है, छः महीने भी लग सकता है, डिपेंड पेशेंट टू पेशेंट और आपकी प्रॉब्लम कितने दिनों से है उस पर ये डिपेंड करता है, लेकिन इससे आपको आराम ज़रूर लगेगा। तो Euphrasia officinalis आप ज़रूर Homeopathic Materia Medica में पढ़िएगा। नेक्स्ट मेडिसिन, और ये आँखों में डालने वाली आई ड्रॉप है और Cineraria Maritima eye drop, ये विदाउट अल्कोहल की लेनी है। अभी इस समय शौबे की आती है, डॉक्टर रेकवेग की भी आती थी, तो दोनों की पिक्चर लगाता हूँ, कोई भी मिल जाए आप यूज़ कर लीजिएगा। Cineraria Maritima eye drop से Photophobia में बहुत आराम लगता है। मैं क्लिनिक में सालों से ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहा हूँ, सालों से ये मेडिसिन दे रहा हूँ। Cineraria Maritima eye drop आँखों में डालें, इससे Photophobia में बहुत आराम लगेगा। आँखों में डालना, इसे पीना नहीं है, आँखों में डालना है, आई ड्रॉप है। दो बूंद सुबह डालें, दो बूंद रात में डालें। ये मेडिसिन भी आप एक महीने तक लीजिए, आराम लगे तो इसे कंटिन्यू करें। बस ये दो मेडिसिन Euphrasia officinalis थर्टी और Cineraria Maritima eye drop, ये दो मेडिसिन आप यूज़ करें और ये मेडिसिन कम से कम आप दस दिन लीजिए, दस पंद्रह दिन फ़ायदा हो तो फिर आप ये कंटिन्यू करें, आपको बहुत जल्दी आराम लगेगा Photophobia में। और ये दो मेडिसिन से लगभग 80 टू 90 परसेंट पेशेंट को आराम लग जाएगा, तो आप ज़रूर एक बार यूज़ करके देखिए, फ़ायदा होना चाहिए। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल मिलेगा। यहाँ पर एक रेड कलर का subscribe का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे शेयर की बटन दीजिए तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक से subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.